स्वयं सहायता समूह में नर्सरी सखी की नौकरी तुरंत भरे फॉर्म। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन में जुड़ी सभी स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को नर्सरी सखी की नई नौकरी दी जाने वाली है। आप सभी महिलाएँ नर्सरी सखी की का फॉर्म भरकर नर्सरी सखी बन सकती हैं। जी हाँ, स्वयं सहायता समूह के माध्यम से अब आप सभी महिलाएँ नर्सरी सखी की भर्ती में आवेदन कर नर्सरी सखी बनने के लिए किन किन दस्तावेज की आवश्यकता होगी, आइए जानते हैं विस्तार से। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन में जुड़ी सभी महिलाओं को आज नर्सरी सखी के इस भर्ती के बारे में बताएँगे। नर्सरी सखी बनने के लिए में आप सभी महिलाएँ किस तरह आवेदन कर सकती हैं, क्या क्या योग्यता है, क्या क्या दस्तावेज लगेंगे, कितना मानदेय मिलेगा, इसके बारे में आइए जानते हैं विस्तार से। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के माध्यम से सभी स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को नर्सरी सखी की नौकरी दी जाएगी। इस नौकरी के माध्यम से सभी महिलाएँ आसानी से पौधे का देखभाल और रखरखाव करेंगी। साथ ही पौधे में पानी डालने का और पौधे लगाने के साथ पौधे के बीज देने का कार्य करेंगे। सभी जिलों में जहां नर्सरी सखी की भर्ती की जा रही है, अभी फिलहाल में वहां सरकार के माध्यम से नर्सरी के पौधे और बीज देना शुरू कर दिया गया है। अभी फिलहाल 28 जिलों में नर्सरी सर्किल की भर्ती करने की योजना शुरू कर दी गई है। नर्सरी सखी के जरिए सामान भी मुहैया कराया जाएगा। नर्सरी सखी के पद पर जो भी स्वयं सहायता समूह की महिलाएं कार्य करेंगे, उन सभी महिलाओं को वेतन दिया जाएगा। अगर आप सभी महिला राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन से जुड़ी हुई है और आप नर्सरी सखी का लाभ लेना चाहते हैं तो आप लोगों को आज हम नर्सरी सखी के बारे में बात करेंगे। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के माध्यम से सभी स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को नर्सरी सखी की नौकरी दी जाएगी। इस नौकरी के माध्यम से सभी महिलाएँ आसानी से पौधे का देखभाल और रखरखाव करेंगी। साथ ही पौधे में पानी डालने का और पौधे लगाने के साथ पौधे के बीज देने का कार्य करेंगे। सभी जिलों में जहां नर्सरी सखी की भर्ती की जा रही है, अभी फिलहाल में वहां सरकार के माध्यम से नर्सरी के पौधे और बीज देना शुरू कर दिया गया है। अभी फिलहाल 28 जिलों में नर्सरी सर्किल की भर्ती करने की योजना शुरू कर दी गई है। नर्सरी सखी के जरिए सामान भी मुहैया कराया जाएगा।
नर्सरी सखी के पद पर जो भी स्वयं सहायता समूह की महिलाएँ कार्य करेंगे, उन सभी महिलाओं को वेतन दिया जाएगा। अगर आप सभी महिला राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन से जुड़ी हुई है और आप नर्सरी सखी का लाभ लेना चाहते हैं तो आप लोगों को आर्टिकल के माध्यम से आज हम नर्सरी सखी के बारे में बात करेंगे। समूह की महिलाएँ नर्सरी सखी बनकर कौन-कौन से पौधे लगाएँगे? राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन में जुड़ी सभी स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को अब नर्सरी सखी बनकर उन सभी महिलाओं को पेड़ पौधे लगाने होंगे। उन महिलाओं को अपने जिले में इन सभी पौधे को लगाना होगा, जैसे अनार, कटहल, नींबू, आम, अमरूद, ड्रैगन फ्रूट्स, मोरिंगा आदि जैसे फल और कई सब्जियों का लगाने के लिए उन सभी स्वयं सहायता समूह की महिलाओं जो नर्सरी सखी बनकर तैयार होंगी, उन सभी को प्रत्येक जिले में दो हाईटेक नर्सरी विकसित किया जा रहा है। नर्सरी सखी को कितना मिलेगा मानदेय? राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन से जुड़ी सभी स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को नर्सरी सखी बनने पर उन सभी महिलाओं को छह हजार रुपये का मासिक वेतन दिया जाएगा। नर्सरी सखी आवेदन कैसे करें? राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन से जुड़ी सभी स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को आवेदन करने के लिए कोई भी अधिकारी वेबसाइट जारी नहीं किए हैं। आप सभी महिलाएँ नर्सरी सखी की आवेदन करने के लिए अपने ब्लॉक से संपर्क कर सकती हैं, लेकिन अभी फिलहाल यह योजना केवल 28 जिलों में ही जारी है। अभी काफी समय के बाद आप सभी लोगों के ब्लॉक के माध्यम से सूचना दी जा सकेगी। अगर आप लोगों को हमारी जानकारी पसंद आ रही तो आप हमें कमेंट करें और आप सभी के प्रश्नों का उत्तर हम आपको देने में सक्षम हैं।